हलो दोस्तों कैसे हैं आज हम लोग अपना narration का section quiet करने जा रहे हैं दोस्त हम लोग पिछले वीडियो में का सीखे थे narration का हम लोग introduction सीखे narration बोलते कि इसको है ये सीखे अब हम लोग सीखेंगे दोस्त narration में अलग अलग तरह का वाकय को कैसे direct से indict करते हैं ठीक है फिछले वीडियो जो हम लोग general rules सीखे अब हम लोग क्या सीखेंगे कि हर तरह का वाकय को कैसे कैसे change करते हैं हम लोग जानते हैं कि वाकय बहुत तरह का होता है imperative sentence होगा interrogative sentence होगा आपका optative sentence होगा, question type type का sentence होगा, exclamatory होगा, बहुत रखा sentence होता है दोस्त, हम लोग क्या करेंगे, अब एकर करके समझने कोच करेंगे, कि अगर इस तरह का question exam में आएगा, तो हम लोग कैसे इसको solve करेंगे, ठीक है, जैसे मान लेते हैं, कि interrogative type का sentence होगा, बस्ता ये अच्चक, ठीक है, तो जैसे, मान लेते हैं, कि हम लोग आप एकर करके sentence हम लोग लेते हैं, कैसे change करेंगे, वो देखते हैं, सब सबसे पहला तरह sentence क्या लेखेंगे, interrogative sentence देखेंगे interrogative sentence क्या बोलते हैं दोस्त मतलब प्रश्न वाज़क प्रश्न कोई आपसे पूछेगा तो प्रश्न कैसे पूछ सकता है आपसे तो प्रश्न हम लोग दो तरीके से generally पूछते हैं generally एक तो auxiliary verb से पूछते हैं और दूसरा wh question होता है मतलब जैसे who, why, where, what, when, how much इस तरह का question आपसे कोई पूछा जाता है ठीके तो हम लोग question कैसे पूछते हैं दो तरह से पूछते हैं पहला जो तरीका होता है auxiliary verb से होगा auxiliary verb से होगा पहला तरीका हो गया और दूसरा तरीका क्या होगा दोस्त wh question होगा डेवलोच question होगा wh word से इसको बेटर बोलें के wh word से jok question पूछा जाए तो ज़्यादा अच्छा लगी तो उससे question बनता है तो कैsे बनेगा जिमान इसको हटा देता है यहाँ टो कैसे question बनेगा इससे तो अब क्या है दोनों में question तो लगवग एक ही जिसा बनेगा पैटर्ण एक ही है बड़ थोड़ा सा मापको बता दें इसका जो रूल होता है ना आप सो को रूल जिसको हम लोग बात करते हैं सबसे पहला क्या होता है हम लोग रिपोर्टिंग वर्व को क्या कर देते हैं भाईया जब भी इंटरोगेटी संटेस होगा तो रिपोर्टिंग वर्व को हम लोग आस्क में बदल देंगे इसी का टेंस बना देंगे जो भी टेंस में है टेंस के साथ से चेंस कर देंगे ठीक है पहला दूसरा क्या होता है inverted कॉमा को inverted मान लेते हैं ये A है ये B है ठीक है ये A है B है हम ये rule बना किस के लिए बना रहे है A के लिए ये A का rule है इन्वर्टेड कॉमा को किस में बजल जल करते दोस्त if में या फिर वेजर में हम change कर देते हैं दो हो गया और और तीसरा जो हो जाता है, जो ध्यान देने वाली बात है, sentence को हम लोग assertive में, affirmative में या फिर positive sentence में change कर लेते हैं, किसमें change कर लेंगे तो यह जो question वाला sentence है उसको किसमें बदल लेंगे, positive बोल दीजिए, assertive बोल दीजिए, ठीक है, इस तरह का बाकिय में उसको change कर दिए, affirmative बोल सकते हैं, affirmative sentence बोल सकते हैं, आप इसको, कोई भी sentence बोले, इसको change कर लीजिए, normal sentence में change कर लीजिए, ठीक है, अब उसके बाद पकड़के बना दीजिए, simple, जैसे, अगर कोई एक वाकिय बोलते हैं, माल लेते हैं, कि he said to you, he said to you, were you writing a letter, were you writing a letter, ठीक है, inverted comma लगा दिये हैं, और यहां marks of interrogation लगा देते हैं, यह direct है, अब उसको indite करेंगे, तो कैसे करेंगे, अब देगे, सारा रोल हम यह सामने लिखा हुआ है, अब इसी के हिसाब से यहां change कर देते हैं, सबसे पहले क्या सुचे, reporting भर्व को ask में बदल देंगे, तो यहां क्या हो जाएगा, reporting भर्व क्या है, हमरा set to है, तो हम लोग क्या बदल देंगे, इसको past tense में है, तो हम लोग क्या कर देंगे, इसको ask, he asked you, ठीक है, अब देखे, inverted comma किस में change करेंगे, यहां ध्यान दीजे, इफ या वेदर में, तो हम वो इफ छोटा है, तो हम छोटा लगा लेते हैं, ठीक है, आप वेदर भी लगा सकते हैं, हम छोटा, हम छोटा से काम चला लेते हैं, छोटा इफ, आब इसको क्या पहले, positive बना लिजे, were you writing a letter को क्या लिख सकते हैं, सोच के देखे, were you writing a letter को हम ल यहां यू है तो यू ही रह जाएगा, अब दूसरा चीज, तेंस कैसे बतलेंगे, याद होगा आपको पिछले वीडियों लोग टेंस सीखे थे, तेंस में क्या सीखे थे, अगर यहां पास्ट हो और यहां भी पास्ट हो, तो पास्ट का अलग तरीका था, ठीक है, अब पास् perfect continuous में, तो you had been writing a letter, बस हो गया, क्या दिखका थे, बन गया, ऐसे हम लोग बनाते हैं, ठीक है, एक वाकिए और ले रहते हैं, ताकि समझना और आसान हो जाए दोस्त, जैसे, जैसे, the teacher, the teacher told Radha, the teacher told Radha, क्या लिखने, will you come to me tomorrow, will you come to me tomorrow, अगर माल लेते हैं, एक teacher ने Radha से कहा, क्या तुम कल मेरे यहां आओगी, SSI का Sunday, तो कैसे इसको बनाएंगे दोस्त, इसको indict कर दीजिए, the teacher, देखिए, यहां ध्यान दीजिएगा, तोड़ो क्या कर देते हैं, हम ऐसा देखिएगा, ask में बना देंगे इसको, तो क्या बन जाएगा, ask Radha, अब देखिए, अब यहां पर इफिए वे इदर, inverted, कोटा नहीं है दोस्त, आप जानते हैं, छोटा बन लिखना चाहेंगे हम, छोटा बन लिख देंगे हम इसको दोस्त, बड़ा बन लिखेगा, second person है यहां देखिए, you है, second person object, object क्या है, Radha है, Radha क्या लड़की है, तो लड़की कहीं साब से क्या रहेंगे, C लगा देगे, ठीक है, C, अब देखिए, you will come to me, you will come to me, क्या simple future है, तो simple future किसे में बजलता है, corresponding past में, तो simple past में लड़की है, will का past क्या होता है, दोस्त, would होता है, ठीक है, तो हम लोग क्या लिख देंगे, C would come to, अब यहां देखिए, first person है, first person subject के हिसाब से, तो क्या बन जाएगा, me का, him, आप tomorrow को क्या लिख देते हैं, the following day, following day, याद होगा आपको, हम लोग, parts of speech की कुछ words जब आ जाते हैं, हम लोग के sentences में, आप जानते हैं, हम लोग इस तरह का बहुत सरह sentence यूज़ करते हैं, जिसमें तरह-तरह का parts of speech का word यूज़ किया जाता है, ठीक है, तो उसको भी हम लोग कुछ इस तरह से change कर लेते हैं, यस्टरडे को क्या लिख देते हैं, the previous day, last day, किसी भी तरह से हम लोग उसको में लिख लेते हैं, यहाँ पर इस तरह बना लेंगें दोस्त, धेन बाया, अब दूसरा तरह का बाकि यहाँ पर हम एक बना देते हैं, यहाँ पर हम ट्राइ करते हैं, आपको समझाने का, चीक है यहाँ पर अब लिख देते हैं, शड़िए, अब इसमें कैसे लिखेंगें दोस्त, अब जो बी टैप का वाकिये डबलू एच वर्ड होता है, डबलू एच वर्ड रहेगा, इससे बने गते क्या होगा, सबसे पहला काम क्या करते हैं, रिपोर्टिंग वर्ब को क्या कर दे यह हमें सही आद रखे का टेंश के हिसाब से चेंज का वभी दे दे देंगें, पहला काम होगा, दूसरा इनवर्टिड कॉमा को गए, टबलू एच वर्ड लिख देते हैं, यह वर्ड में रहने देते हैं, ठिक है? टीसरा काम क्या करते हैं दोस्त, यहाँ पर क्या क्या थे यह तो पहला हो गया, यहां देखिए, inverted, हो गया, अब तीसरा जो है, यही वहला काम, यहां भी करेंगे, वाक्य को interrogative वहला sentence हो क्या करेंगे, हम लोग positive में change करेंगे, जो sentence हो क्या करेंगे, positive में change करेंगे, और उसको indirect बना देंगे, positive में change करके indirect में बना देंगे, अब जैसे इक वाक्य ले लेते हैं, डारेक्ट है, डारेक्ट संटेक्स के ले ले, अब मालत इसी तरह का वाक्य होगा, The teacher, The teacher said to me, teacher said to me, teacher ने मुझे क्या कहा, क्या कहा, Why didn't you come yesterday? Why didn't did you not come yesterday? ठीक है, तुम कल क्यों नहीं आय थे, ठीक है, अब इसको हम लोग अगर indirect कर दें, ID में कर दें तो कैसा हो जागा भाईया, the teacher, अब देखे, said to है, हम लोग क्या करते है, reporting verb को, ask me बला देते है, ask me, अब देखे, क्या करते है, inverted comma quota का, wh word लिख देते है, ठीक है, wh word है, y है, तो y को, y वीरा ने देंगे, change नहीं करेंगे, दोस्त, y, अब इसको क्या बोले थे, sentence को, interrogative बोला sentence, जो है, उसको positive बना देंगे, यहाँ पर भी, interrogative sentence को, sentence को positive बना देना है, positive क्या बनेगा, इसका, you did not come yesterday, you did not come, इसके बनेगे, why, अब second person object के असाथ है, me है, तो क्या बन जाएगा, I, why, I, अब क्या है, did not come, simple past है, simple past किसे बदलता है, आपको याद होगा, past, perfect में दोस्त, हम eyeball में डाल देंगे, हम लोग का, जो change of tense वाला जो वीडियो है, उसको आप जरूर देख लीजेगा, ठीक है, आपको जदा मजाएगा, समझना आसान होगा, हम लोग क्यों ऐसा कर रहे हैं, तो आपको बहुत easy हो जाएगा समझना, clear है, तो समझना जरूरी है, तो जरूर से देख लीजेगा, नहीं तो फिर यहाँ पर अचानक से हो सकता है, कि आपको दिक्कत हो, अगर आपको आता है पहले से, तो very good, नहीं आता है, तो देख लीजेगा, दिक्कत कम होगी, ठीक है, why I had not come the previous day, previous day, the teacher asked me why I had not come the previous day, हम लोग मैं पिछले दीन क्यों नहीं स्कूल में आथा, ठीचर ने मेरे से पूछा, मैंने उसका उत्तर दिया, ठीक है, एक वाकिय और ले लिया जाए दोस्त, डारेट में और एक संटेंस ले लो, कोई ये एक संटेंस बोल दीजी, ठीक है, हम ही बोल देते हैं, कोई बात नहीं, अब, father, क्या लिखें, said to his son, father said to his son, पिताजी ने अपने बेटे से कहा, where are you going, where, नहीं, what is, where are you going, चलो ये लिख लो, where are you going, तुम कहां जा रहे हो, तो इंड़ेट में क्या होगा, father, asked, his son, अब देखो, अब यहां पर where है, said to को हम लोग किसे मदल दीए, ask मदल दीए, अब, जो inverted को हम आप किसे मदल देते हैं, जो, wh word लगा रहा तो वोई छोड़ देते हैं, ठीक है, wh word क्या है, पर where, अब क्या है, you are going, इसको affirmative बनेगा, तो क्या मदेगा, you are going, second person object के हिसाब से, where, he, was, going, क्यों, यह किस में है, present continuous में किसे मदल जाएगा, past continuous, ठीक है, एक question और है, एक और सब में जाएगा, अच्छा लाएगा, the teacher, asked, a student, what is your name, what is your name, अगर ऐसा करेगा तो, teacher asked a student, what is your name, तुम्हारा नाम, क्या है, तो आपको कैसे respond करना है, हमेशा, जैसे हम लोग कर रहे हैं, ध्यान से लखेगा, in dead में कैसे बना लेंगे दोस्त, the teacher, asked, देखिए हैं, यहां तो already asked लगा हुआ है, तो हम लोग कुछ जदा करेंगे नहीं, ask लगा देखिए, ask student, क्या what है तो what लगा रहा है देजिए, अब यहां देखिए, what is your name, तो इसका अगर हम affirmation जदा करने का बन जाएगा, your name is, your name is, तो यहां पर क्या बन जाएगा, your क्या है, your name के जगा, your क्या है, क्या है दोस्त, your second person है, तो object के साथ बने का object क्या है पर student है, तो what his name हो जाएगा, your name के जगा क्या हो जाएगा, his name हो जाएगा, और is क्या है, याद हो का हम लोग यह simple past में sentence है, sorry, simple present में तो क्या बन जाएगा, simple past में, तो what his name was, बस बन क्या है, इसके आगे पीछे, sir, पूछने, बस तना से हो जाता है, मेरा काम हो जागा इतना से, तो इस तरह से आप देख लिजे इसको, इस तरह से हम लोग कर सकते हैं, एक sentence और पढ़ लेते हैं हम लोग, ठीक है, imperative sentence बोलते हैं कि इसको हैं धोस्त्त, imperative sentence वैसे वाक़े को बोलते हैं, जब किसी वाक़े से, आपको request, command, order, pray, suggest, advice, इस तरह का feeling आता हो, ठीक है, कैसे मोलते हैं इसको, order हो सकता है, command हो सकता है, और क्या हो सकता है, request हो सकता है, और क्या हो सकता है प्रे हो सकता है और क्या हो सकता है अडवाइस हो सकता है और क्या हो सकता है सजेस्ट हो सकता है बहुत सरा चीज़ हो सकता है दोस्त एटी से हम लिग देते हैं आप ठीक है अब जैसा जैसा संटेंस आएगा आपके सामने में आप वैसा देखिएगा और उसके हिसाब से बना दीजेगा ठीक है तो अब वाकिये किस तरह का हम को मिलेगा और कैसे हम लोग करना है तो सिंपल सा रूल है दोस्त सिंपल सा रूल है तो रिपोर्टिंग वर्ब को कैसे चेंज करते हैं याद होगा हम आपको सबसे पहले वीडियो में बताते हैं कैसे इसको चेंज करते हैं जब हम लोग जेनरल रूल पढ़ते हैं में आपको बता थे रिपोर्टेड इस पीच के अर्थ के हिसाब से हम लोग रिपोर्टिंग वर्व को चेंज करते हैं हम तक हैं अभी इंटेरोगेटिव हम लोग क्या देखें यहां कोश्चन है तो आस्क लगा दिए अब यहां पर क्या होगा अगर वाकिय में प्लीज जैस However, here we are reason लगा देंगे अगर आपको सलाह देते हैं तो एडवाइस लगा देंगे किसी को सजेशन देना हो तो सजेश लिख देंगे मतलब जो वी आप करते हैं उसके हिसाब यहां पर वाक्य हम लोग लिख लेते हैं तो क्या करेंगे यहां पर reporting भर्ब को अर्थ के हिसाब से क्या लिख देंगे अर्थ के हिसाब से इन में से किसी में change कर देंगे क्या कर देंगे change करेंगे इनके हिसाब से जो परवला लिख है न ये इसके हिसाब से आप इसको change कर देंगे ठीक है पहला हो गया इसमें inverted कॉमा के बदले में कुछ नहीं लगाएंगे दोस्त क्या लगाएंगे inverted कॉमा के जगह पे कुछ नहीं ठीक है और sentence को जो sentence रहता है sentence जो रहता है two plus b1 के form बें रहेगा क्या बलनेंगे ये verb plus object रहता है ये वाकि कुछ ऐसा रहता है b1 plus object जेनरली इस तरह का वाकिका sentence रहता है तिसको कैसे change करेंगे भाया two plus b1 plus object जो वाकि में दिया रहे है उसके सबसे इसको change करेंगे ठीक है जैसे एक आदा वाकिये देख लिये जाए जैसे क्या बोलेंगे इसको दोस्त आई टोल्ड आई टोल्ड सीता क्या लिग देंगे प्लीज इस प्रीज इस ब्रिंग ऐगलास अफ और फॉर्ड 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 फॉर्मी मैंने शीताँवाद मेरे लिए एंगलास पानी लेकर आईए और प्रिप्या मेरे लिए गला स्पाइनी लेकर आईए इसको हम लोग इंडिरेट में कैसे कर देंगे दोस्त कैसे कर देंगे आई अब देखिए क्या है प्लीज लगवाई प्लीज मतलब आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं किसी से टोल को डिक्वेस्ट बतन दीजिए आई रिक्वेस्टेड सीता अब देखिए इंवर्डेट कोमाक कुछ निखना है अज़ संटेंस को टू भीवन से है देखिए फ्लीज को टो खतम हो गया ब्रिंग ब्रिंग किया भर्व है भर्प ब्लस अब्जेक्ट है तो कहलते एटू प्लस भीवन तू भीवन, भीवन क्या है, ब्रिंग है, ग्लास ओफ वाटर फॉर, फर्स्ट परसन है सब्जेक्ट है, तो यहां आई ही लगा हुए तो मी, ठीक है, आई रिक्वेस्टिर सीता तू ब्रिंग अग्लास ओवाटर फॉर मी, बन गया दोस्त, कोई भारी नहीं है भीया, एक भी कोई भी चीज अगर आप ध्हांक से पढ़ेंगे नहीं, तो कोई भी चीज भारी नहीं है, बहुत मज़दार संटेंस है, ध्यान से दिखिए न, सब धन माथा में भूच जाएगा बढ़िया से, कहीं भी हर हर पट पट नह सीधा जाएगा माथा में, धम धपाक से, ठीक है, अब अगला एक वाक देख लीजिए, आपको ज़्यादा मज़ाएगा एक वाक और लिख देते हैं भाहिया, जैसे, क्या लिख दें, दो डॉक्टर, दो डॉक्टर, से टू, इस पेसेंट, डॉक्टर ने अपने पेसेंट से क्या कहा, टेक मेडिसिन अन टाइम, टेक मेडिसिन इन टाइम, डॉक्टर ने अपने मरीज से कहा, कि समय पर दवा लीजिए, इसको इंड़ेट कैसे करेंगा भाहिया, तो लिख देंगे, दो डॉक्टर, अब सेड टू है, तो क्या करते हैं, आपको बताइए तो, डॉक्टर हमेशा आपको अडवाइस करते हैं, दॉक्टर क्या करते हैं, तो हम लोग क्या लिख देंगे, दो डॉक्टर अडवाइस his patient to अब देखिए take से सुरू है V1 से सुरू होता है तो इसके कैसे बता हैंगे 2 प्लस V1 में to take medicine in time कैसे कर देंगे अब इसके हिंदी अगर आपको धियान होगे तो क्या लिखेंगे डॉक्टर उपर वाले का डायेट का हिंदी पता दें तो डॉक्टर सेट टू हिज पेसेंट डॉक्टर ने अपने मरीज से कहा take medicine in time समय पर दवा लीजिए ये डायेट का हिंदी था इंडायेट का हिंदी का लिखेगा डॉक्टर एडवाइस्ट इस पेसेंट तो टेक मेडिसेंट इन टाइम तो डॉक्टर ने अपने पेसेंट को समय पर दवा लेने के लिए सलाहदी डॉक्टर ने अपने मरीज को समय पर दवा लेने की सलाहदी अगर इस तरह का अगर वाकिय का अगर आप हिंदी लिखेंगे तो बहुत ही शुंदर हिंदी होगा मस्त हिंदी होगा दोस्त क्लिव है जैसे एक आदा वाकिया और हम लोग देख लेते हैं तो अच्छा लाएगा सॉरी यहां देख लीजे जैसे यहां पर आप ओर्डर दे सकते हैं कैसे कर देंगे दोस्त अब देखिए एक चीज और भी था यहां पर कहां यहां नहीं यहां पर लिखा है ओर्डर यहां पर है हम नीचे डोण रहते दोस्त देखिए तो जैसे हम लोग किसी को ओर्डर देते हैं टीचर अपने स्टेंट्स को ओर्डर देंगे कभी सीनियर्स अपने जूनियर्स को ओर्डर देंगे इस तरह से हम लोग वाकि लिखते हैं तो क्या लिख देंगे डारेट में लिख देंगे लिखें फादर शेड टू इस सन पीता ने अपने पुद्रों क्या कहा क्या कहा ब्रिंग अ क्या मंगवा अपने पापा अपने बिटे से क्या मंगवा गए बाई सम वेजिटेबल्स बाई सम वेजिटेबल्स लिख दीजे क्या फरक पड़ता है सीखेना तो है अपने को बाई सम ग्रीन ग्रीन वेजिटेबल्स जाओ कुछ हरी सबजियां लेकर आओ तो क्या होगा पिताजी अपने बच्चों क्या करेंगा हमें सा ओर्डर देंगे क्या लिख देंगे Father ordered his son to buy some green vegetables पिताजी इसका हिंदी क्या होगा पिताजी ने अपने पुत्र से कहा कुछ हरी सबजियां खरीद लाओ ठीक है पिताजी ने अपने बच्चे से अपने बेटे से हरी सबजियां खरीदने के आज्यां दी के लिए कहा अब यहां चुकिए order type का sentence है तो हमें order लागा हैं बट बात ऐसे पिताजी को उने बेटे को order देंगे क्या पिताजी हमें सब ने बेटे को बचे ऊका थे एक चीज़ और ध्यान रखेगा तो हम लाइफ टाइम याद रखेगा जब आपको वाक्य में कुछ भी समझ में ना आए कि वहां पर command लाएगा कि advice लाएगा कि pray लाएगा suggest लाएगा order लाएगा क्या लाएगा आपको समझ में नहीं है क्योंकि देखिए यहाँ पर already mentioned है please लग गया तो है request लगेगा fix है जैसे यहाँ पर है क्या बोलते हैं डॉक्टर है तो advice करेगा अगर आपको clear दिख रहा है तो आप लगा दीजिए अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है just place tail tail का form लगा दीजिएगा जो tens कहीं साब से tail हो सकता है टोल हो सकता है जो भी आपको लगता है tails हो सकता है will tail हो सकता है जो भी हो सकता है आप देखिएगा और उसकी आपसे यहाँ पर लगा दीजिएगा ठीक है हर तरह कवाकिस में कुछ ऐसा ही बनेगा हाँ एक चीज और आपको हम interrogative में नहीं बताए थे जो अभी आपको बता देते हैं interrogative type का sentence में कुछ question tag भी आता है question tag भी आता है question भी कतरह question ही है जैसे समझ मैं न यह जो no है what is no इसको हम लोग question tag बोलते हैं कभी एक वीडियो में आपको clearly question tag आपको समझा देंगे ठीक है बस यहां समझ लीजिए कि हम लोग indirect कैसे करते हैं उसको question tag भी बिल्कुल interrogative sentence की तरही बनेगा नहीं करना क्या है जैसे हम एक sentence आपको लिख देते हैं समझ में आ जाएगा आपको यहां पर अलग कर देते हैं question tag type का जो sentence रहेगा तो कैसे लिखते हैं माल लेते हैं यहीं वाला कोई वाकी लिख लेते हैं जैसे direct में क्या लिख देंगे राम say to me राम ने मुझे कहा चीक है तुम दिल्ली जाओगे ना you go to Delhi यह तो वाकी हो गया अब जब question tag लगते हैं तो क्या लिखते हैं इसमें don't you don't you ऐसा वाकी मन जाता है दोस्त तो जब भी इस तरह का वाकी हो जैसा वाकी हो अगर यहां पर don't लग गया है तो सबसे पहला काम क्या है इस पूरे वाकी को पहले change कर देना होता है इस पूरे वाकी को change कर दीज़े उसके बाद change कीज़ेगा जैसे हम इसी वाकी को दुबारा लिख देते हैं ठीक है दुबारा में क्या लिख देंगे तुम दिली जाओगे न यहां पर के लिखा don't you go to दिली क्या तुम दिली नहीं जाते हो simple ऐसे वाकी आएगा तो कैसे इसको बनाईएगा अब इसका entire देखिए अब मजाएगा क्या हो जाएगा राम अब देख कोशन है तो ask हो जाएगा ask me अब एक जी देखिए यह वाके कैसा है अब don't खतम हो गया you don't go to दिली हो जागा you अब interrogative sentence से तुको affirmative बना लेना है you don't go to दिली second person object के हिसाब से I if question है तो if लगा दिये I अब don't है तो क्या लगा देंगे did not go to दिली हो गया राम asked me if I did not go to दिली राम ने मेरे से पुछा क्या तुम दिली नहीं जाओगे या नहीं जाओगे जैसा भी होगा टेंस की जब से अर्थ आप निकालिये नहीं जाओगे question तो कुछ वैसा ही है नहीं जाते हो हिंदी वैसा ही बिलकुल निकलेगा जैसा है को जादा दिक्कत नहीं है आपको बस समझना है कैसे हम लोग use किए एक वाक़ी और समझदे ज्यादा हम लोग के लिए अच्छा रहेगा दोस्ति ठीक है एक डारेट और ले लेते हैं इसमें एक एकजामपल और लेते हैं डारेट में लिख लेते हैं यहां निगेटिव था आब एक पोजिटिव ले लेते हैं क्या लिख दें यू तोल्ड मी तुमने मुझे कहा यू विल प्ले फूटबॉल यू वोंट प्ले फूटबॉल यू वोंट प्ले फूटबॉल विल यू अब क्या होगा एक पर आप बताईए अगर इस तरह का वाकिर है तो कैसे बनाएंगे यू टोल्ड मी यू वोंट प्ले फूटबॉल विल यू आप एक पर खुद से ट्राइ केजिए अपने से ट्राइ केजिए तो देखे क्या आता है यहां पर क्या करना था हम आपको देखिएगा इसमें हिंट यह है कि यू टोल्ड मी देखे क्या है यू टोल्ड मी यू वोंट अब देखे यहां पर विल यू है तो विल यू को जो वाकिर बनाते हैं किसे बना लेते हैं इस इन क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं क्वेशन टैक वाला जो आपका पार्ट है न तो क्या बना देंगे, क्या बनाएंगे, सोचिए एक बार, सोच के देखिए, Will you play football, क्या तुम football, खेलो, गे, जैसा यहां वाक्य होगा, उसके हिसाब से इसको बना देंगे, और उसको बना देते हैं, ठीक है, चली, हम बना देंगे, मिला लिजेगे एक बार, जो आप बनाएंगे, तो क्या लग जाएगा, You told me, if, नहीं नहीं, अभी तो question में लगाएंगे न, You, नहीं, Will you play football, Sorry, यहां You लगा दियां पहले ही, Will you play football, तो इसको अप बनाते हैं, इसका हम लोग, Indirect दोस्त, Indirect का बनाएंगे, You, Ask लाएगा, हो, question है, Ask me if, Second person, I would, I would, play football, ठीक है तो इस तरह से हम लोग इसको बनाते हैं, कोई भी वाक्य होगा, जो आपका question tag वाला हिस्सा होगा, उसी से पुरा sentence बना लीजेगा, पुरा sentence उस जो पुरा वाक्य है न, इसको question tag से ही बना लीजेगा, जो question है बसको continue कर दिएगा न, बस वाक्य बन जाएगा, और उसके बद उसका इंट्राइट कर दिएगा, जैसे हम लोग normal auxiliary भर्व से बनने वाला जो वाक्य होता है, बिल्कुल वैसा ही हम लोग इसको बना लेंगे, ठीके दोस्त, आज हम लोग दो, तीन तरह का बाक्य देख लिए दोस्त, मोटे तरप दो ही देखे, इंटरोगेटिव देखे, उसमें हम लोग question tag बिक पाट था, हमारा imperative देख लिए जो अलग अलग तरह का sentence आज सकता था हमारा, अब अगले वीडियो में दोस्त हम लोग EC का कुछ और भी तरह का sentence देख लेंगे, जिसका हम लोग in dad बनाते हैं, आप क्या किजेगा, घर में जो आपके पास किताबे होगी, उससे practice कर लिजेगा, जो दिक्कत होगा, comment box में डाल लिजेगा, इसको आगे पीछे करके वीडियो को देख लिजेगा, जिए कोई doubt होगा, तो clear हो जाएगा, लगता तो नहीं है कोई doubt बचेगा, बट देख आपको पूरा change को कैसे change करते हैं, आप देखिए यहाँ पर हम लोग एक change किये थे, वहाँ पर tomorrow और yesterday का चेक किये थे फिछले वाले part में, तो आपको पूरा clear हो जाएगा, ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो